नमस्कार दोस्तों और मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Cook with Passion में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं अरबी का चोखा। यह चोखा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और अरबी हमारे पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यह देखिए, यहाँ पे यह है अरबी और यहाँ पे मैंने लिए हैं इसके साथ चार आलू। यहाँ पे अरबी हमारा लगभग 300 ग्राम है। सबसे पहले हम अरबी को प्रेशर कुकर में कुक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है। अब इसमें आलू और अरबी को डालेंगे, साथ ही डालेंगे एक गिलास पानी और इसे कुक कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाला है और अब हम इसे कुक कर लेंगे। इसे हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। एक सीटी आने तक इसे हम मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे और जब एक सीटी आ जाएगा तो हम फ्लेम को बिल्कुल लो पे करेंगे और पाँच मिनट पकाकर इसे उतार देंगे। यह इसका प्रेशर खुद ही निकल गया है। तो अब हम इसे खोल लेते हैं और यहाँ पर आलू और अरबी हमारा उबल चुका है। तो अब इसे हम एक थाली में पलट लेंगे जिससे यह आसानी से ठंडा हो जाए। और यह अब यह अच्छे से ठंडा हो गया है तो इसे हम छील लेंगे। अरबी उबल जाने के कारण आसानी से छील लिया जाता है। तो इसे हम अच्छे से आलू को और अरबी को छील लेंगे। यहाँ पे अरबी और आलू को हमने अच्छे से छील लिया है। तो अब हम इसे मैश कर लेंगे। आप चाहें तो चम्मच की मदद से या मैशर की मदद से या फिर चाहें तो हाथ से भी इन्हें अच्छे से मैश कर सकते हैं। और यह देखिए, आलू और अरबी अच्छे से मैश हो चुके हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे धनिया पत्ती और साथ ही जाएगा कटा हुआ हरा मिर्च। यहाँ पे मैंने दो हरे मिर्च को बारीक काट लिया है, लिया है स्वाद अनुसार नमक और साथ ही लहसुन की कलियों को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया था, उसे भी मिला लेंगे। और साथ ही लिया है कच्चा सरसों तेल और यह मैंने एक नींबू का रस निकाल लिया था, इसे भी हम मिला लेंगे। अब हम इन सब चीज़ों को हम एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
और दोस्तों, आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं? अगर अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। और अगर वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक और शेयर कीजिएगा। और यह देखिए, चोखा बनकर हमारा तैयार है। यह चोखा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है पेट के लिए। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत टेस्टी बनता है। आप इसे चाहें तो रोटी या दाल चावल के साथ खा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।